Varanasi में पर्यटन के लिहाज से तमाम प्रयास हो रहे हैं, लेकिन इस बार का प्रयास गंगा में स्नान को लेकर है, स्नानार्थियों की सुरक्षा को लेकर है। जी हां, आपको बता दें कि varanasi में घाट किनारे आपने लोगों को स्नान करते देखा होगा। इसके साथ कई बार ऐसी खबरें भी सुनी होंगी जब लोग गंगा स्नान के बाद गंगा में डूब जाते हैं। इन सारी चीज़ों का संज्ञान लेकर अब varanasi में तैरता हुआ घाट नजर आने वाला है और ये घाट इन फ्लोटिंग जेटीज के माध्यम से सामने आने वाला है। आप देखिए, चाहे वो नमो घाट हो या फिर इसके पास का घाट हो, इन दोनों घाटों के बीच में ये जेटी नुमा घाट बनाया जाएगा और इसके बीच में ये जो आप जगह देख रहे हैं ये गंगा स्नान के लिए ये जगह बनाई जाएगी, लेकिन ये जगह बेहद सुरक्षित होगी। इसकी गहराई उतनी ही होगी जितने मानक तय होंगे और गंगा का जल इस जेटी में पहुंचेगा, स्नानार्थी यहाँ स्नान करेंगे, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था के बीच में स्नान होगा जिससे लोगों के डूबने का खतरा भी कम होगा। तो जो दुर्घटनाएं हैं उनसे निजात के लिए, इसके साथ ही आम श्रद्धालु और स्नानार्थी की सुविधा के लिए काशी में तैरते घाट की मुहिम शुरू हो गई है और जुलाई माह तक ये सामने दिखाई भी देने वाला है। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, Varanasi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।